केंद्र में मंत्री परिषद के मेरे साथी श्रीमान कलराज मिश्र जी, इसी विभाग के मंत्री मेरे साथी श्रीमान थावरचंद जी, रेल मंत्री और इसी भूमि का संतान भाई मनोज सिन्हा जी, इसी विभाग के मंत्री श्रीमान कृष्णपाल जी, श्रीमान विजय सांपला जी, राज्य सरकार में मंत्री श्रीमान बलराम जी, भारत सरकार के सचिव श्री लव वर्मा जी, ब्रिटेन के हाउस ऑफ लॉर्ड के सदस्य और भारत में और दुनिया में विधवाओं के लिए लगातार काम कर रहे लॉर्ड लुम्बा जी, उनकी श्रीमती जी, और आज मुझे जिनका दर्शन करने का सौभाग्य मिला है, ऐसी सभी दिव्यांग भाइयों और बहनों और उपस्थित काशी के मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज मैं काशी में आया हूं तब मैं विशेष रूप से दो महानुभावों का पुण्य स्मरण करना चाहूंगा। एक श्रीमान जायसवाल जी, दूसरे श्रीमान हरीश जी। इन दोनों महानुभावों ने जीवन भर इस क्षेत्र की सेवा की और अब हमारे बीच नहीं है। मैं उनका पुण्य स्मरण करता हूं, उनको आदरपूर्वक अंजलि देता हूं।
आज प्रातः सरकारी व्यवस्था से हमारे कुछ दिव्यांग लाभार्थी इस समारोह में आ रहे थे। उनकी बस पलट गई, कुछ लोगों को ईजा हुई। दिल्ली से मैं निकला उसी समय मुझे पता चला और हमारे मंत्री महोदय तुरंत वहां पहुंचे, सरकार के अधिकारी पहुंचे। बहुत लोगों को तो बहुत मामूली चोट थी, कुछ लोगों को कुछ दिन के लिए अस्पताल में व्यवस्था दे रहेगी, लेकिन ये सारी व्यवस्था सरकार करेगी और मैं इन सभी बच्चों का जल्दी से जल्दी स्वास्थ्य लाभ हो ये ईश्वर से प्रार्थना करता हूं। आज हमारे बीच डॉक्टर लुम्बा जी और उनकी श्रीमती जी हैं। वे देश के भिन्न भिन्न भागों में और विदेशों में भी विधवाओं के कल्याण के लिए काम करते हैं। कुछ समय पहले मुझे मिले थे, तब चर्चा हुई थी काशी में भी विधवाओं के लिए कुछ किया जाए, और तब से लेकर के उन्होंने काम शुरू किया है। उस काम को बल मिल रहा है। सम्मान के साथ हमारी ये माताएं बहनें जीवन गुजारा करें, उस दिशा में उनका जो प्रयास है उसका मैं अभिनंदन करता हूं। दोनों पति पत्नी जी जान से इस काम में लगे रहते हैं और उनको आप किसी भी जगह पे मिलोगे, शादी में मिलो, पार्लियामेंट में मिलो। मैं अभी ब्रिटेन गया, पार्लियामेंट में सब लोगों से मिल रहा था, लेकिन हमारे लुम्बा जी आ गए और तुरंत विधवाओं की बात शुरू कर दी। तो मैंने लुम्बा जी को कहा, मुझे कहा लुम्बा जी मुझे कुछ और तो काम करने दो। लेकिन उनके मन में ऐसा अपनी माँ के पुण्य स्मरण में उन्होंने इस काम को हाथ में लिया है, बहुत मन योग से कर रहे हैं। मैं उनका भी अभिनंदन करता हूं और विशेष रूप से मेरे काशी क्षेत्र की सेवा में वो हाथ बटा रहे हैं, इसलिए मैं काशी के प्रतिनिधि के रूप में भी आपका आभार व्यक्त करता हूं, आपका अभिनंदन करता हूं।
कुछ दिन पूर्व जापान के प्रधानमंत्री काशी की मुलाकात के लिए आए थे। अभी दो दिन पूर्व जापान के प्रधानमंत्री जी का जापान के अंदर एक भाषण था। बुद्धिस्ट मूवमेंट के अंतर्गत वो भाषण था, लेकिन मैंने इंटरनेट पर वो भाषण पढ़ा और मैंने देखा कि उस भाषण में उन्होंने काशी की अपनी यात्रा का जो वर्णन किया है, मां गंगा का जो वर्णन किया है, आरती के उस समय उनके मन में जो मनोभाव उठे उसका जो वर्णन किया है, हर काशीवासी को, हर हिंदुस्तानी को उनके ये शब्द सुन करके गर्व महसूस होता है कि हमारा अपनापन कितना व्यापक और कितना विशाल है। मैं प्रधानमंत्री जापान के अबे का आभारी हूं कि उन्होंने जापान जाकर के भी अभी दो दिन पहले इतने विस्तार से हमारे काशी के गुणगान किए, हमारी गंगा के गुणगान किए, गंगा आरती का स्मरण किया। मैं इसके लिए भी उनका बहुत बहुत आभारी हूं। अभी मैं थावरचंद जी को सुन रहा था। आप लोगों को याद होगा जब लोकसभा के चुनाव पूर्ण हुए और पार्लियामेंट के सेंट्रल हॉल में एनडीए ने मुझे नेता के रूप में चुना, प्रधान पद मंत्री पद की जिम्मेवारी के लिए मुझे पसंद किया और उस दिन मेरा एक भाषण था। उस भाषण में मैंने कहा था कि ये जो सरकार है, ये सरकार गरीबों को समर्पित है। दलित हो, पीड़ित हो, शोषित हो, वंचित हो, जिन्हें जीवन में कष्ट झेलने पड़ते हैं, उनके लिए ये सरकार कुछ न कुछ करने का प्रयास करेगी। ये मैंने प्रधानमंत्री पद के शपथ लेने से पहले घोषित किया था। और आप लगातार देखते होंगे कि सरकार के सभी कार्यक्रमों के केंद्र में इस देश के गरीब को विकास का लाभ कैसे पहुंचे, गरीबों की जिंदगी में बदलाव कैसे आए, उस दिशा में एक निरंतर प्रयास चल रहा है। आज ये जो काशी में कैंप लग रहा है, ये कोई पहला कैंप नहीं है, वरना कुछ लोगों को लगेगा कि प्रधानमंत्री का क्षेत्र है इसलिए यहां जरा पांचों उंगलियां घी में है, इसलिए यहां कैंप लग रहा है। ऐसा नहीं है। इसके पहले ऐसे ही 1800 कैंप लग चुके हैं। लाखों लोगों को ये सुविधा पहुंचाई जा चुकी है और ये आखिरी कैंप भी नहीं है। इसके बावजूद भी हिंदुस्तान के हर कोने में जाकर के ये हमारे दिव्यांग भाइयों बहनों को खोज करके उनकी क्या आवश्यकता है, क्या उनको कोई संसाधन मिल जाए तो उनका जीने का विश्वास बढ़ जाए, कुछ करने का विश्वास बढ़ जाए, कुछ सहजता हो जाए, सुविधा हो जाए। ये प्रयास आज चला है, चलता रहेगा। सरकारें पहले भी थी, ये विभाग भी उन्नीस सौ नाइनटीन नाइंटी टू से चल रहा है। सरकार में ये विभाग 1992 में बना, बजट भी दिए गए, लेकिन मुझे बताया गया कि 92 से लेकर के 2014 तक बड़ी मुश्किल से पचास, पचपन, सौ कैंप लगे थे।
ये सरकार गरीबों के लिए दौड़ने वाली सरकार है, कुछ कर गुजरने वाली सरकार है कि एक साल के भीतर भीतर 1800 कैंप लगाया, 1800। 20, 22, 25 साल में 100 कैंप भी नहीं लगे, एक साल में 1800 कैंप लगे और पूरी सरकार खोजने के लिए जाती है लाभार्थियों को, जिनका हक है उन तक पहुंचने का प्रयास करती है। हम जानते हैं कभी-कभी सरकार की ऐसी योजनाओं का दुरुपयोग करने वालों की भी कमी नहीं होती है, बिचौलिए मैदान में आ जाते हैं, वो बेचारे के पास पहुंच जाएंगे, उसके साथ चर्चा करेंगे, उसको कहेंगे देखो भाई मैं तुमको ये दिलवाता हूं, इतना बीच में बीच में मेरा हो जाएगा, तुम्हें ट्राइसिकल दिलवा दूं कुछ मेरा हो जाए, तुम्हें हियरिंग एड की कुछ व्यवस्था करूं कुछ मेरा हो जाए। ये कैंप लगाने का परिणाम ये हुआ है कि बिचौलिए नाम की दुनिया समाप्त हो गई है। ये कभी-कभी मुझ पर जो सारी दुनिया का तूफान चलता रहता है ना, सुबह उठो चारों तरफ से मुझ पे हमले चलते रहते हैं, चारों तरफ लगे रहते हैं। उनको लगता है कि मोदी अपना मुंह ये रास्ता छोड़ करके किसी और रास्ते पर आ जाए, विवादों में पड़ जाए। लेकिन मेरा तो मंत्र है मेरे देश के दुखियारों की, गरीबों की सेवा करना, और इसलिए मैं विचलित नहीं होता हूं। लेकिन ये हो इसलिए रहा है कि व्यवस्थाएं ऐसी बदल रही हैं, नटबोल्ट ऐसे टाइट हो रहे हैं, ये बिचौलियों की दुकानें बंद हुई हैं, इसलिए ये परेशानियां हो रही है। हर प्रकार के ऐसे लोग, उनको जरा तकलीफ हो रही है, लेकिन उनकी इस तकलीफ से मुझे जरा भी तकलीफ नहीं है। अगर मुझे तकलीफ है तो मेरे देश के गरीबों की दुर्दशा से तकलीफ है, बिचौलियों की परेशानी से तकलीफ नहीं है। आज यहां 9000 से अधिक लोगों को इस कैंप के तहत कोई न कोई संसाधन उपलब्ध कराए जा रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि काशी में भी ये काम पूरा हो गया। अभी भी रजिस्ट्रेशन चल रहा है, जांच चल रही है, जानकारियां इकट्ठी कर रहे हैं, और भी जैसे जैसे चीजें ध्यान में आएगी मैं शायद आऊं या ना आऊं, लेकिन कार्यक्रम चलता रहेगा, कैंप लगते रहेंगे। के जिलों में भी, भले वो काशी लोकसभा क्षेत्र का हिस्सा नहीं होगा, वहां भी इस काम को किया जाएगा और ये व्यवस्थाएं लोगों को उपलब्ध कराई जाएगी। मैं यहां छोटे-छोटे बच्चों से मिल रहा था, उनके माँ-बाप के चेहरे पर मैं चमक देख रहा था। क्यों? क्योंकि वो बच्चे सुन नहीं पा रहे थे और सुन नहीं पा रहे थे तो कभी बोल नहीं पा रहे थे। जैसे ही सुनना शुरू हुआ, साथ-साथ बोलना भी शुरू हो गया। और करीब-करीब हर बच्चे ने मेरे से कोई न कोई बात की, एक दो एक दो शब्द हर बच्चा बोला। और उनके मां के मन में इतना आनंद भाव था। अब ये बच्चे जन्म से उनको ये अवस्था मिली है। पिछले दिनों मैंने सार्वजनिक रूप से मेरी मन की बात में एक इच्छा प्रकट की थी कि क्यों ना हम ये विकलांग शब्द से बदल करके दिव्यांग शब्द उपयोग करें। दुनिया के हर देश में, हर भाषा में इस प्रकार की अवस्था वाले लोगों के लिए नए-नए शब्द आए हैं, टर्मिनोलॉजी बदली गई है और लगातार उसमें सुधार होता ही चला जा रहा है। हर कोई नए-नए तरीके से इस विषय को रखता है, लेकिन हमारे देश में वर्षों से यही शब्द चल पड़ा था। वैसे अचानक ये शब्द बदलना कठिन होता है। मेरे भी भाषण में बोलते बोलते शायद पांच बार मैं भी वो पुराना शब्द ही प्रयोग कर लूं, क्योंकि आदत लगना अभी समय लगेगा। सरकार को भी नियमों में बदलाव लाना पड़ेगा, काफी कुछ प्रक्रियाएं रहती हैं। लेकिन क्या हम धीरे-धीरे इसको शुरू कर सकते हैं क्या? और इसका बड़ा असर होता है। मान लीजिए कोई हमें मिलता है और परिचय कोई करवाता है कि ये फलाने फलाने पुजारी है। पुजारी कहने के बाद भी तुरंत हमारा नजर उसके भाल पर जाती है, तिलक वगैरह देखता है, हमारी आंखें तुरंत चली जाती है, देखते हैं पुजारी कहाँ, मतलब माला, कप, भाल पर कोई तिलक वगैरह तुरंत नजर आता है। कोई हमें परिचय करवाता है ये बड़े ज्ञानी है, तो तुरंत हमारे मन में विचार आता है, अच्छा अच्छा किस विषय के ज्ञानी होंगे, उनके ज्ञान को जानने की इच्छा करता है। हमें कोई परिचय करवाता है कि पहलवान है, तो तुरंत हमें उसकी भुजाओं पर हम नजर जाती है कि कैसा बड़ा मजबूत आदमी है।
वैसे ही कोई अगर विकलांग कहता है तो पहली हमारी नजर उसके शरीर की कौन सी कमी है उस तरफ जाती है, शरीर का कौन सा हिस्सा दुर्बल है वहां जाती है। मैं ये सोच बदलना चाहता हूं कि उसे मिलते ही कोई कहे ये दिव्यांग है तो मेरी नजर उस बात पे जाएगी कि उसके अंदर कौन सी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्वालिटी भगवान ने दी है। हम लोग आंखों से देखते हैं, आंखों से पढ़ते हैं, लेकिन एक प्रज्ञाचक्षु उंगली से पढ़ता है। वो ब्रेल लिपि पर अपनी उंगली घुमाता है और उसको पढ़ लेता है वो, मतलब ये उसका दिव्यांग है। ये दिव्यता दी है ईश्वर ने उसको, उस दिव्यता ने उसे विकसित किया है। और इसलिए जब मैं विकलांग से दिव्यांग की बात करता हूं, तब जब जब हम ऐसे अपने जनों से मिलेंगे, अपनों से मिलेंगे, तब हमें अब उसमें क्या कमी है उस तरफ हमारा नजरिया नहीं जाएगा, उस तरफ हमारी सोच नहीं जाएगी, कौन सी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्वालिटी उसमें है उस तरफ हमारी नजर जाएगी। मुझे यहां राहुल करके एक बच्चा मिला, मंदबुद्धि का है, उसको कंप्यूटर दिया और मैंने देखा कि तुरंत कहां पर कंप्यूटर चालू करना, कैसे प्रोग्राम को आगे बढ़ाना, तुरंत उसने शुरू कर दिया। अब ये उसके परिवार के लिए एक नई आशा लेकर के आया है, एक नया विश्वास लेकर के आया है। और इसलिए हमारी कोशिश ये है कि इन व्यवस्थाओं के माध्यम से हमारे समाज में ये करोड़ों की तादाद में ऐसे हमारे परिवारजन है, इनकी हमें चिंता करनी है। मैं समाज के नाते भी ये बात अपने दिल से कहना चाहता हूं, खास करके जिन परिवारों में मानसिक रूप से दुर्बल बच्चे पैदा होते हैं, बहुत कम लोगों को कल्पना होगी कि उस परिवार में मां-बाप का जीवन कैसा होता है।
बाहर वालों को अंदाज बहुत कम आता है। अगर परिवार में एक ऐसा बच्चा पैदा होता है, तब उस माँ बाप की उम्र तो होती है 25 साल, 30 साल, 35 साल। जीवन के सारे सपने अभी तो पूरे होने बाकी होते हैं, लेकिन एक दो साल की उम्र होते ही बालक में एक प्रकार की कमी महसूस होती है। आपने देखा होगा उस बालक के मां और बाप, और घर में अगर दादा दादी हैं तो वो सबके सब अपने जीवन के सारे सपनों को समाप्त कर देते हैं, अपनी सारी इच्छाओं को मार देते हैं, अपनी पूरी शक्ति, क्षमता जो भी हो उस बालक की सेवा में खपा देते हैं। परिवार में और दो तीन बच्चे होंगे, उसको जितना प्यार देते हैं उससे अनेक गुना प्यार इस बच्चे को वो देते हैं। उनका एक, उनके मन में एक भाव होता है कि ईश्वर ने हमें, हमें एक कसौटी पर कसा है, हम ईश्वर ने जो कसौटी पर कसा है पूरा होगा। लेकिन समाज के नाते हमने सोचना होगा कि जिस परिवार में ईश्वर ने इस प्रकार के बालक को जन्म दिया है, क्या उसी परिवार की यह जिम्मेवारी है? मेरी आत्मा कहती है नहीं। इस परिवार को परमात्मा ने इसलिए चुना है कि शायद उस परिवार पर उसका भरोसा है कि ये इस बच्चे को संभालेंगे। लेकिन समाज के नाते हम सबका दायित्व रहता है कि बालक भले उनकी कोख से पैदा हुआ हो, बालक भले उस घर में पल बढ़ रहा हो, लेकिन समाज की एक सामूहिक जिम्मेवारी होती है ऐसे बालकों की चिंता करने की। और इसलिए हमारी सरकार इसी मनोभाव से, इसी भूमिका से हमारे इन प्रकार के बालकों की चिंता विशेष रूप से कर रही है। और आप जानकर हैरानी होगी, जब भी अंतर्राष्ट्रीय खेलकूद होती है, हमारे बच्चे शारीरिक रूप से औरों की तुलना में न इतनी ऊंचाई होती है, न उतना वजन होता है, उसके बावजूद भी गोल्ड मेडल लेकर के आते हैं। इस प्रकार के बालकों की जो ओलंपिक होती है, गोल्ड मेडल लेकर के आते हैं। और मैं हर वर्ष कोशिश करता हूं इस प्रकार के आए हुए बालकों से मिलने का मेरा लगातार प्रयास रहता है। हमें प्रेरणा देते हैं। वो जब इस प्रकार के विजय प्राप्त करके आते हैं, उन्हें पता होता है कि उन्होंने देश के लिए क्या पाया है, गर्व से कहते हैं। और कभी-कभी तो मैंने देखा है कि वो जो ट्रॉफी लेकर के आते हैं, जीत करके ट्रॉफी ला करके आते हैं, तो मेरे हाथ में पकड़ा देते हैं और उनको लगता है कि आपको देना है। मैं उनको कहता हूं नहीं, आप लोग लेकर आए हैं, आपको ले जाना है। तो वो कहते हैं, अपने इशारों में समझाते हैं, ये आपके लिए लाए हैं। जब मैं गुजरात में था, मन को छू जाने वाली घटनाएं घटती थी। ये जो शक्ति है, इसको मैं दिव्यांग के रूप में देखता हूं। ये भारत मां का भी दिव्यांग है। हर बच्चा जिसके जीवन में भाव आया है, वो भी हमारे लिए दिव्यांग है। उस रूप में हम इसको आगे बढ़ाना चाहते हैं। आने वाले दिनों में अभी अभी हमने एक बड़ा, एक महत्वपूर्ण काम उठाया है, सुगम्य भारत। दुनिया में इस विषय में बड़ी जागरूकता से काम हुआ है। हमारे यहां संवेदना होती है, सिंपैथी होती है, रास्ते में कोई जाता है तो मदद करने का लिए हम सब कुछ करते हैं, लेकिन व्यवस्थाएं विकसित करने का हम लोगों का थोड़ा स्वभाव कम है। और इसलिए हमारे मकान हो, हमारी ट्रेन हो, हमारे बस हो, उसमें ऐसे लोगों को जाना हो तो उनको ऐसी सुविधा मिलती है जैसे हम जैसे शरीर से हर प्रकार से सक्षम लोगों को मिलती है। अब ये कठिनाई है और इसलिए हमने तय किया कि एक माहौल बनाएंगे, नया बिल्डिंग बनेगा, भले शायद पूरे जीवन भर एक ही व्यक्ति आएगा जिसको ट्राइसिकल में आना पड़ता है, लेकिन हम वहां व्यवस्था विकसित करेंगे, उसको कोई दिक्कत ना होगा ले जाने की, विकसित करेंगे। धीरे धीरे हमने आदत डालनी पड़ेगी। इतना बड़ा देश है, ये काम करने में समय लगता है, लेकिन अगर हम शुरुआत करें, जैसे अभी सरकार ने शुरू किया है, भाई कम से कम सरकारी भवनों में तो तय करें। अब जितने सरकारी भवन बनेंगे उसमें इस प्रकार के लोग जो होंगे उनके लिए अलग टॉयलेट होगा, अलग उनके पास टॉयलेट का सीट होगा, उनको अंदर आने के लिए अलग रैंप होगा। ये व्यवस्थाएं धीरे धीरे हमें विकसित करनी है। पिछले दिनों एक अभियान के रूप में काम लिया है, हर डिपार्टमेंट को सेंसिटाइज कर किया जा रहा है कि भाई इतने दिन जो हुआ सो हुआ, अब हम कुछ करें। आप देखिए हर जगह पे उनको अगर विशेष हम प्रायोरिटी देंगे और सब सरकारें भी इस पर ध्यान देंगी, जहां कानूनी बदलाव लाना होगा कानूनी बदलाव लाएंगे, जहां पर नियमों से व्यवस्थाएं बदली जा सकती है नियमों को बदलेंगे, लेकिन ये चीजें करने का हम अवश्य प्रयास करेंगे और हमने इस बात को धीरे धीरे आगे बढ़ाना है।
और आप देखिए, जब उसको लगेगा कि हाँ मेरे लिए भी जाने के लिए अच्छा रास्ता बना हुआ है, उसको महसूस होगा कि हाँ इस समाज में मेरा भी एक विशेष स्थान है। ये उसका कॉन्फिडेंस लेवल इतना बढ़ा देगा, वो रोता नहीं है, उसको तो हमसे भी तेज गति से ट्रेन चढ़ जाने की ताकत है उसकी, लेकिन अगर व्यवस्था विकसित होगी तो उसको लगेगा एक समाज मेरे प्रति संवेदनशील है। ये भाव जगाने का प्रयास और व्यवस्थाएं विकसित करने का प्रयास सरकार की तरफ से चल रहा है। आने वाले दिनों में इन सारी चीजों का उपयोग मैं समझता हूं एक नई क्षमता पैदा करने के लिए, एक नया विश्वास पैदा करने के लिए, एक नया सामर्थ्य पैदा करने के लिए होती रहेगी। मैं फिर एक बार श्रीमान गहलोत जी को, कृष्णपाल जी को, सांपला जी को, क्योंकि तीनों हमारे मंत्री इस विभाग को देखते हैं, जिस लगन के साथ इस काम को वो एक भक्तिपूर्वक कर रहे हैं, और आज मेरे काशी क्षेत्र के लिए जिन्होंने मुझे चुन करके भेजा है, उनके लिए आप लोगों ने इतनी मेहनत की, लगातार आप लोग यहाँ आए और हमारे इन सारे भाई बहनों को आपने जो व्यवस्था पहुंचाई है, इसलिए मैं विशेष रूप से हमारे इन तीनों मंत्रियों का भी अभिनंदन करता हूं, उनके विभाग के अधिकारियों का भी अभिनंदन करता हूं कि उन्होंने इस ठंड के बावजूद भी इस काम को आगे बढ़ाया। जो मेरे दिव्यांग भाई बहन यहां आए हैं, बहुत लोग हैं जो शायद मुझे सुन पाते होंगे लेकिन देख नहीं पाते होंगे, बहुत ऐसे होंगे जो मुझे शायद देख पाते होंगे लेकिन सुन नहीं पाते होंगे। उसके बावजूद भी मेरे इस मनोभाव को उन तक पहुंचाने की आज व्यवस्था तो की है, लेकिन मैं उनको विश्वास दिलाता हूं कि आप किसी से कम नहीं हैं और हम होंगे कामयाब। इस मंत्र को लेकर के आगे बढ़ना है। मेरी आप सबको बहुत बहुत शुभकामना है। बहुत बहुत धन्यवाद।